आपको लक्ष्मण जी के, भरत जी के बेटों का नाम पता है? क्या नाम है?
पुष्कल और मणिभद्र। कुक्षी के इक्ष्वाकु, इक्ष्वाकु के वैवस्वत मनु, वैवस्वत मनु के विवस्वान, विवस्वान के कश्यप, कश्यप के मारीच, मारीच के ब्रह्मा जी। तो ब्रह्मा जी के सैतालीसवीं मतलब तैतालीसवीं पीढ़ी है हमारे राम जी, यानी थर्टी नाइन्थ पीढ़ी है।
आठ साल की उम्र क्या होती है और आठ साल के एक बच्चे को क्या क्या पता होगा? ये हो सकता है उसको दो चार पहाड़े आते हों, हो सकता है कि कुछ पोएम आती हो और कुछ कविताएं याद की हों उसने, साइंस पढ़ रहा हो तो विज्ञान के कुछ आ, उसको फॉर्मूले पता हों। इतना ही पता होता है आमतौर पे आठ साल के बच्चों का बच्चों को। लेकिन ये हमारे साथ जो आठ साल के बच्चे हैं ये बड़े नायाब हैं। इनको हमने देखा Ayodhya में हैं हम। नमस्ते, मेरा नाम अभिनव पांडे है और ये हमको दिखे तो ये कुछ बात कर रहे थे, इनकी बात में बड़ा इंटरेस्ट आया तो हमने कहा इनसे बात की जाए, क्योंकि ये राम के बारे में बहुत कुछ जानते हैं जो हम लोग भी नहीं जानते और मेरे मुझे लगता है मेरे से उम्र में जो बड़े लोग होंगे वो भी नहीं जानते। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नमिशवर्धन सिंह है।
नमिशवर्धन सिंह, बड़ा भारी नाम है यार तुम्हारा। क्या मतलब होता है इसका नाम?
नमिशवर्धन सिंह जो है विष्णु भगवान का सातवां नाम है
सातवां नाम है। तो विष्णु भगवान के और नाम क्या है?
और नाम मुझे नहीं पता है।
और नाम नहीं पता। राम भगवान के बारे में क्या पता है?
राम भगवान के मुझे पूरे उनके परिवार के सदस्यों के बारे में पता है और उनके पूर्वज भी पूर्वजों के बारे में भी पता है।
बताइए जरा, कौन कौन है पूर्वज?
तो सब पूर्वज में सबसे पहले राम जी, राम जी के पिताजी दशरथ जी, दशरथ जी के पिता अज, अज के नाभाग, नाभाग के ययाति, ययाति के नहुष, नहुष के अम्बरीशी, अम्बरीशी के प्रशुशुक, प्रशुशुक के शीघ्र, शीघ्र अरे प्रशुशुक के मरु, मरु के शीघ्र, शीघ्र के अग्निवर्ण, अग्निवर्ण के सुदर्शन, सुदर्शन के शंखर्ण, शंखर्ण के प्रवर्ध, प्रवर्ध के रघु, रघु के कुकुस्त, कुकुस्त के भागीरथ, भागीरथ भागीरथ के दिलीप, दिलीप के अंशुमन, अंशुमन के असमंज, असमंज के सगर, सगर के असित, असित के भरत, भरत के ध्रुव संधि, ध्रुव संधि के सुसंधि, सुसंधि के मानधाता, मानधाता के युवनाश्व, युवनाश्व के धुंधुमार, धुंधुमार के त्रिशंकु, त्रिशंकु के प्रथु, प्र, प्रथु प्रथु के जो पिताजी का नाम था उनका नाम था
भूल गए?
तो प्रथु के पिता पिताजी का आ,
कोई बात नहीं, जितना आपने बताया है ना इतना भी नहीं मालूम होता किसी को।
हाँ
कितनी पीढ़ियां आपने राम भगवान की गिना दी, कैसे पता आपको?
रुको मुझे मैं हाँ मैं ना ना
अभी याद कर रहे हो? हाँ,
तो प्रथु के पिताजी का नाम था प्रथु के पिताजी का नाम था अरण्य, अरण्य के बाण, बाण के विकुक्षी, विकुक्षी के कुक्षी, कुक्षी के इक्ष्वाकु, इक्ष्वाकु के वैवस्वत मनु, वैवस्वत मनु के विवस्वान, विवस्वान के कश्यप, कश्यप के मारीच, मारीच के ब्रह्मा जी। तो ब्रह्मा जी के सैतालीसवीं मतलब तैतालीसवीं पीढ़ी है हमारे राम जी, यानी थर्टी नाइन्थ पीढ़ी है।
ये सब कैसे पता यार आपको?
ये मेरी मम्मी कलेक्ट करती है मेरे लिए नॉलेज, और कभी कभी सोशल मीडिया से भी कुछ जब मैं पढ़ देखता हूँ तो कभी कुछ ऐसी जानकारी की चीज़ें भी देख लेता हूँ।
हाँ, और क्या क्या पता है आपको?
और मुझे उनके परिवार के सदस्यों के बारे में पता कौन कौन थे।
कौन कौन थे?
सबसे पहले अगर राम जी का नाम आएगा तो उनके पिताजी का दशरथ जी का तो नाम आएगा ही। दशरथ जी की तीन रानियाँ थी, उनमें से सबसे पहले कौशल्या माता, कैकेयी माता और सुमित्रा माता। कौशल्या के माता के बेटे जो थे वो थे राम जी। राम जी के पत्नी का नाम था सीता जी। सीता जी और उनके दो बेटे थे, लव और कुश, लव और कुश। और उसके बाद कैकेयी, कैकेयी के जो बेटे थे उनका नाम भरत था। भरत और उनके भी भरत और उनके मा, मांडवी उनकी पत्नी का नाम था और उनके भी दो बेटे थे, पुष्कल और मणिभद्र। और उसके बाद आती हैं लक्ष्मण जी, सुमित्रा माता के बेटे, और उन सुमित्रा माता के दो दो बेटे थे, लक्ष्मण जी और शत्रुघ्न जी। और लक्ष्मण जी जो थे उनकी पत्नी का नाम उर्मिला था। उन दोनों के दो बेटे थे, अंग, अंगद और और शत धर्मकेतु, अंगद और धर्मकेतु। और उनके और उनके जो और उसके बाद जो शत्रुघ्न थे, शत्रुघ्न की पत्नी का नाम श्रुतकीर्ति था, श्रुत श्रुतकीर्ति। और इनके दो बच्चे थे और उनके दो दो बेटे थे, उनका उनका नाम सुबाहु और शत्रुघाती था। और जो जो इस सीता जी और उर्मिला जी बहनें थी, और सीता जी के जो पिताजी का नाम था वो राजा जनक था और उनकी माता का नाम सुनैना था। और जो बात की जाए मांडवी और श्रुतकीर्ति की, तो ये दोनों भी सगी बहनें थी। राजा जनक के जो छोटे भाई थे कुशध्वज की बेटी थी ये दोनों।
यार कमाल की जानकारी आपके पास है। ये क, मतलब स्कूल में तो नहीं पढ़ाया जाता। कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
फोर्थ।
नमिश, आपको इतना सब कुछ पता है, फोर्थ क्लास में पढ़ते हो, तो ये कहाँ से सीखा? मम्मी से सीखा, पापा से सीखा, दादा से सीखा?
मैं मेरी मम्मी नॉलेज कलेक्ट करती हैं और जो है अलग अलग जगहों से, और कभी सोशल मीडिया से मैं खुद भी करता हूँ कभी कभी।
तो इसमें इंटरेस्ट आपका है भगवान के बारे में, पूजा पाठ में ज़्यादा रुचि है या फिर
मैं जो है रा, राम उनके बारे में जानकारी रखता हूँ और जो है कभी और जब जो है मन करता है तो ये सब भी करता हूँ, और वैसे ज़्यादा नहीं।
मतलब राजा राम, RamLalla के बारे में, भगवान श्री राम के बारे में नमिश को इतनी जानकारी है, पूरी फैमिली चेन बता दी, और उनमें जो है हमें भी इतने नाम नहीं पता है। मुझे पता है कि कई सारे यहाँ जो बुजुर्ग लोग होंगे वो भी नहीं बता पाएंगे। हैं पता है ये जो बता रहे थे? हैं इधर आइए बाबा जी आप जरा, क्या लाई चना खा रहे हैं? क्या बताया था? इधर आओ जरा नमिश, हमको तो नहीं पता भाई, इनसे पूछो जरा, कुछ बताएंगे।
हाँ, और दशरथ जी के पिताजी का नाम क्या था?
हाँ, दशरथ जी के पिताजी का नाम पता है आपको?
जी।
दशरथ जी के पिताजी का नाम ये अद्भुत बालक है, इसको राम भगवान की सारी जो कितनी तैतालीस चालीस पीढ़ियां पता है।
चालीस।
आपको लक्ष्मण जी के, भरत जी के बेटों का नाम पता है?
नहीं मालूम तो नहीं।
क्या नाम है?
पुष्कल और मणिभद्र।
देख रहे हैं, है ना विलक्षण प्रतिभा का धनी है।
नहीं नहीं है तो है, मानना पड़ेगा।
कहाँ से आए हैं
भाई हम Ayodhya से हैं।
बताइए? Ayodhya के। तुम्हारा घर कहाँ है?
मेरा गोंडा में है।
गोंडा में। किसी को पता है इनके इनके जितनी किसी को जानकारी है क्या?
इनकी जितनी तो नहीं हो सकती, क्योंकि जैसा आप ही ने कहा कि विलक्षण प्रतिभा के धनी हैं, अद्भुत बच्चे हैं, तो <laughs> इनकी जितनी जानकारी तो नहीं होगी, मुझे ऐसा लग रहा
ये का नहीं
है क्या चीज
है।
ये चीज नहीं दिखाएंगे कभी।
नहीं दिखाएंगे? अच्छा, हम दिखा रहे।
बेटा बहुत सुंदर लगा तो का।
हाँ अच्छा, वो जो है
अच्छा आपको ये बताओ कितना अच्छा लगता है Ayodhya में।
बता रही है, पूछने काम हमारा, हमको पैसा मिल रहा है, तुम छोड़ दो, तुम जो कर रहे हो करो।
पूछ रहे हैं हम।
तो आपकी मम्मी कहाँ है? खो गई
ये है
माता जी तुम्हारी। अच्छा, आप मोबाइल रिकॉर्ड कर रही थी। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम श्वेता सिंह है।
हाँ
मैं मतलब मेरा ससुराल तो गोंडा में है, लेकिन मैं मायका मेरा यहीं पे है।
हाँ, तो आप अकेले आई हैं इसको लेके कि आपके पतिदेव भी है?
नहीं, मेरे हस्बैंड भी है।
अच्छा, आपको पता है जितना इसको पता है?
बिल्कुल नहीं सर, मैं तो याद ही नहीं कर सकता बिल्कुल।
हाँ
और ये बड़ी अच्छी बात है, इनको जो पढ़ते हैं और देखते हैं वो याद हो जाता है।
हाँ,
ये आपको स्पेस के भी बारे में बहुत अच्छी जानकारी दे सकते हैं।
अच्छा,
जी जी। और रामचंद्र जी, हाँ ये हाँ, रामायण किसने लिखा है और आ,
हाँ,
कितनी भाषाओं में लिखा गया है
कितनी भाषाओं में लिखी गई रामायण?
रामायण जो है मुझे बहुत सारी भाषाओं में लिखा गया है, जैसे कि तमिल हो गई, तेलुगु हो गई, उड़िया हो गई, और नॉर्मली जैसे हमारी जो संस्कृत में तो लिखा ही हुआ था गोस्वामी तुलसी मतलब गो गोस्वा महर्षि महर्षि वाल्मीकि जी ने लिखा ही था।
हम्म हम्म नमस्ते।
नॉर्मली
हाँ
चार भाषाओं में ऐसे देख मुझे मेरे जानकारी के हिसाब से चार।
रामचरितमानस का भी।
हाँ, और मानस, मानस के बारे में क्या जानते हैं?
हाँ, रा, रामचरितमानस भी जो है उनके उसके अंदर सात कांड है। सबसे पहला बाल कांड, Ayodhya कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और लास्ट में उत्तर कांड।
हम्म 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 हम्म
ये सारा लाइन से जो जो शुरुआत से लास्ट तक। सबसे बड़ा कांड था बाल कांड, सबसे छोटा कांड था किष्किंधा कांड।
हम्म क्या होता है किष्किंधा कांड में पता है?
किष्किंधा कांड में नहीं पता इतना।
किष्किंधा कांड में जब BhagwanRam सुग्रीव से मिलते हैं तो उसको वो है किष्किंधा कांड। तो ये आपने इनको सिखाया है?
जी सर, मैं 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 सोचती हूँ कि क्या है ना कि जब इतना कुछ रामचंद्र जी ने पाँच सौ सालों का तपस्या की है, तो हमारी आने वाली पीढ़ी इसको भूले ना। तो अभी हम अपने बच्चे को पढ़ाएंगे तो पीढ़ी दर पीढ़ी ऐसे बढ़ती जाएगी। तो ये नॉलेज मुझे लगता है आज मैं इसको मतलब सिखाती ही नहीं हूँ, मैं डायरी बनाई हूँ, डायरी में कलेक्ट करती हूँ कि बेटा मैं आपके लिए बनाई हूँ, कल को इसको संभाल के रखना, अपने बच्चों को भी दिखाना। तो सर ये क्या होता है इससे कि हमारी ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहेगी। आगे जितना राम जी को अपने जन्म पे अपनी जगह पे इतना मतलब प्रूफ मांगना मांगा गया उनसे कि आप कहाँ पैदा हुए थे, तो आप हमारी पीढ़ियाँ ये बता सके कि हमारे राम जी यहाँ पैदा हुए थे और हमारी ये पीढ़ियाँ हैं। तो अभी तो ये तक जितने मेरे बेटे ने बताया उनतीस मतलब ब्रह्मा जी की पीढ़ी है ये, रामचंद्र जी उनके कुल के हैं, अवतार तो वो विष्णु जी के।
अब मुझे तो जानकारी नहीं है इस बात की, अब इनके पिताजी को ही नहीं मालूम है।
नहीं नहीं,
हैं? क्या करते हैं आप?
सर मैं थोड़ा छोटा व्यापार करता हूँ यहाँ पे, अगर जी पूजा सामग्री वगैरह, अगरबत्ती वगैरह Ayodhya में ही सेल करता हूँ।
अगरबत्ती का हमारा बिजनेस है
यहाँ पे अभी मैं किराए पे हूँ, गोंडा का रहने वाला हूँ। और
तो गोंडा और Ayodhya तो ये पुल पार कर लिए तो गोंडा आ गया।
जी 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 यही पुल पार करने के बाद गोंडा है, मनकापुर का रहने वाला हूँ।
हाँ, तो ये कौन से स्कूल में पढ़ते हैं?
यहाँ पे, भवोदय पब्लिक स्कूल।
तो ये तो अपने स्कूल में भी बहुत टॉपर होगा।
हाँ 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 हाँ, सारी टीचर्स तारीफ करती हैं यहाँ की। मैं बच्चे की वजह से मैं पी सी ए मेंबर बनाई गई हूँ, पी पी एस सी मेंबर बनाई गई हूँ अपने बच्चे की वजह से।
अरे आप धन्य हैं जो आप जो है इतना सिखा रखा है, तो इनको भी कुछ सिखाइए।
सर वो नहीं है, मतलब ये मुझे इंटरेस्ट है तो मैं सोचती हूँ जो जो मुझ में है वो सीखे, उनका
अपनी अपनी सबकी एबिलिटी है।
हाँ, कितने भाई बहन है ये?
भी जो है ये अकेला है जी।
अकेला है। अरे वाह। तो अभी जो है और और क्या क्या पढ़ते हो स्कूल में, क्या पढ़ते हो?
क्या स्कूल
वो एक वो श्लोक बता दो।
श्लोक था आल,
ये मम्मियों की सबसे खराब आदत होती है, जब भी कोई आए अंकल को गाना सुना दो, अंकल को श्लोक सुना, अरे वो बताएगा, अपने मन से बताएगा, पोएम सुना दो, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, हमारी मम्मी भी पकड़ लेती थी छोटे थे तो।
नहीं सर नहीं, ये सब नहीं सिखाती हूँ बहरहाल,
हाँ हाँ, कौन सा श्लोक सुनाते हैं आप?
मैंने मैंने एक श्लोक तैयार किया था, आलस्यम ही मनुष्याणं शरीरस्थो महान रिपु नास्ति उद्यम समो बंधु कृत्वा यमुना वसीदति। अर्थात मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन उसका आलस्य होता है और मनुष्य का सबसे बड़ा मित्र उसका परिश्रम होता है, क्योंकि परिश्रम करने वाला इंसान कभी दुखी नहीं होता।
कमाल हो यार तुम, मतलब मजा आ गया गुरु, तुमसे पहले आदमी हो जिससे मिलके Ayodhya में मुझे बहुत आनंद आया। बाकी बहुत लोगों से मिला, सब गुरु हैं, लेकिन तुम गुरुओं के गुरु बनोगे, पक्की बात है। क्या बनना है बड़े होकर के?
आई ए एस
हाँ गुड। क्या होते हैं आई ए एस पता है?
आई ए एस मुझे Indian Indian assistant service administrative service.
Administrative service. हाँ, तो क्यों बनना है ऐसा, किसने बताया कि यही बनना?
हाँ हाँ आई ए एस के लिए मुझे इसलिए बनना है क्योंकि आई ए एस अगर आप बन गए तो अगर आप अच्छे पोस्ट से पास हुए तो डी एम डी एम से अभी आप ट्वेंटी फाइव पच्चीस सालों बाद आप बनोगे चीफ सेक्रेटरी।
हाँ,
चीफ सेक्रेटरी बहुत बड़ी पावर होती है, जो अभी के समय पे अजीत डोभाल हैं, जो जो एन एस
वो एन एस ए हैं, वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं,
हाँ तो है उसकी सच।
मतलब वो सचिव बनना है उनको,
वो I P S थे और आई ए एस अलग होता है, ठीक है।
हाँ
बनना है उनको।
जो I P S होता है वो एस एस पी होता है, जो जो पुलिस की वर्दी में होता है, और आई ए एस जो होता है वो डी एम होता है।
तो उसके ऊपर जाके और ऐसे मुझे जैसे कि Prime Minister Modi के जैसे सलाहकार होते हैं वो बनना है।
वो बनना है। अच्छा, जैसे नृपेंद्र मिश्रा जी थे, हाँ वैसा बनना है। गजब है यार, कमाल है। और कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते हो या फिर हिंदी मीडियम में?
नहीं नहीं, कॉन्वेंट में, हिंदी मीडियम में नहीं, पब्लिक स्कूल है
प्राइ प्राइवेट।
पब्लिक स्कूल है, तो सी बी एस ई board से?
जी, Bhavaniya public school, C B S E board का है
जी C B S E board है sir, C B S E board है।
अच्छा, तो इनकी तो आपकी तो स्कूल में खूब चर्चा होती होगी यार।
जी। हाँ, मतलब मैम टीचर्स लोग तारीफ करती हैं और जो भी होता है इसको करवाती है जैसे।
तो तो ये सिर्फ यही पढ़ने में मज़ा आता है या बुक पढ़ने में भी मज़ा आता है?
सर आ, मुझे सही बहुत अच्छा लगता है क्योंकि दूसरी चीज़ों में मेरा इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है, ज़्यादातर स्पेस और उसमें इसके एरिया में।
किस में इंटरेस्ट है? क्या पता है स्पेस के बारे में?
स्पेस में जैसे कि जैसे कि बहुत जैसे कि होता है सैटर्न, सैटर्न के कितने सैटेलाइट्स हैं आपको पता है?
नहीं मुझे नहीं पता भाई।
सैटर्न सैटर्न के टोटल बयासी सैटेलाइट्स हैं और और वो सबसे ज़्यादा उसी के पास सैटेलाइट्स है।
हाँ
और जुपिटर के पास जैसे कि उन्यासी सैटेलाइट्स है।
हाँ,
और हमारा सबसे बड़ा जो बिगेस्ट प्लैनेट है वो जुपिटर है।
सैटेलाइट हो गया, उपग्रह जो बोलते हैं ना, हाँ उपग्रह जो बोलते हैं उसको जो है।
हाँ, उपग्रह, उसी को सैटेलाइट वही।
बहुत बढ़िया यार, तुम्हारा भविष्य बहुत उज्जवल हो, बहुत अच्छा करो नमिश आप, और खूब सारी शुभकामनाएं, खूब तरक्की करो। ये कमाल के बच्चे हमको मिले और हमको लगा कि इनसे ज़रूर बात करनी चाहिए कि कई बार ऐसे बच्चे भी प्रेरणा दे जाते हैं। अब मैं जा करके घर पे सुनूंगा इसको दोबारा से, ताकि मुझे भी कुछ कुछ याद हो जाए। ठीक है, आपको ये पूरी बातचीत कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरा नाम अभिनव पांडे है, मेरे साथ कैमरे के पीछे मेरे साथी करमजीत हैं। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।